बीपीएससी से नियुक्त होने वाले शिक्षकों का वेतन तय हो गया है। राज्य सरकार कक्षा एक से बारहवीं तक एक दशमलव सात आठ लाख छब्बीस शिक्षकों की नियुक्ति करने जा रही है। प्रशासी पदवर्ग समिति की उच्च स्तरीय बैठक में चार श्रेणी में शिक्षकों के मूल वेतन पर मुहर लग गई है। राज्य कर्मी के रूप में नियुक्त होने वाले इन नए शिक्षकों का प्रारंभिक मूल वेतन पच्चीस हजार से लेकर बत्तीस हजार तक तय किया गया है। बैठक में मुख्य सचिव आमिर सुबहानी, विकास आयुक्त विवेक कुमार सिंह, वित्त विभाग के अपर मुख्य सचिव डॉक्टर एस सिद्धार्थ, शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव दीपक कुमार सिंह, सामान्य प्रशासन विभाग के प्रधान सचिव डॉक्टर बी राजेंद्र और वित्त विभाग के सचिव लोकेश कुमार सिंह शामिल थे। नए वेतन निर्धारण से राज्य सरकार को सालाना एक सौ छह अरब तेईस करोड़ पैंतालीस लाख इकतीस हजार नौ सौ बीस रुपए का भार पड़ेगा। इसमें वर्ग एक से आठ तक के शिक्षकों के वेतन पर सालाना छियालीस अरब उनतीस करोड़ तेईस लाख सात हजार एक सौ बीस रुपए, जबकि वर्ग नौ से बारहवीं तक के शिक्षकों पर उनसठ अरब चौरानवे करोड़ बाईस लाख चौबीस हजार आठ सौ रुपए का खर्च आएगा। बिहार राज्य विद्यालय अध्यापक नियमावली 2023 के आलोक में वर्ग एक से पाँच तक के अध्यापन के लिए शिक्षकों के मूल कोटि के पचासी हजार चार सौ सतहत्तर पद और छह से आठ वर्ग के अध्यापन के लिए एक हजार सात सौ पैंतालीस पद सृजित किए गए हैं। वहीं कक्षा 11 से 12 तक के अध्यापन के लिए शिक्षा विभाग के नियंत्रणाधीन विद्यालय अध्यापक के संतावन हजार छह सौ अठारह पद और 9 से 10वीं वर्ग के अध्यापन के लिए तैंतीस हजार एक सौ छियालीस पद सृजित किए गए हैं। बता दें कि राज्य में पहली बार इक्कीस हजार तीन सौ इक्यानवे सिपाही की एक साथ सीधी बहाली भी होने जा रही है। गृह विभाग से रोस्टर मंजूर होने के बाद पुलिस महकमे ने बहाली प्रक्रिया शुरू करने के लिए बिहार राज्य सिपाही चयन परिषद को अधियाचना भेज दी है। अब जल्द ही इससे संबंधित विज्ञापन जारी होगा। एडीजी जितेंद्र सिंह गंगवार ने प्रेस वार्ता में बताया है कि बहाली प्रक्रिया दिसंबर तक पूरी कर भी ली जाएगी। उन्होंने ये भी बताया है कि दरोगा के एक हजार दो सौ अट्ठासी और स्टेनो एएसआई के एक सौ चौरानवे पदों पर बहाली की प्रक्रिया भी मई में शुरू होगी। दरोगा बहाली से संबंधित अधियाचना बिहार राज्य अवर चयन परिषद को भेजी जाएगी। तो बता दें कि शिक्षकों की जो वेतनमान है वो तय कर दी गई है। जो बीपीएससी से भर्ती होने वाले हैं उनको लेकर ये बड़ी और अहम जानकारी सामने आई है। शिक्षकों को मूल वेतन पर डीए, आवास भत्ता और मेडिकल भत्ता अलग से मिलेगा। डीए बयालीस फीसदी जबकि आवास भत्ता अलग-अलग श्रेणी के स्थानों के लिए चार से सोलह फीसदी है।
मेडिकल भत्ता एक हज़ार रुपये है। इन सबको जोड़कर जो राशि होगी उसमें अठारह सौ रुपये कर्मचारी भविष्य निधि में कटेगी। इसके बाद जो राशि बचेगी वही उन्हें हर माह वेतन मिलेगा।